हमने काफ़ी वीडियोस में आपको तीन किलो वोट के सोलर सिस्टम के प्राइस के बारे में बताया है कि कितने रुपए में आप लगा सकते हैं या उसके ऊपर क्या-क्या लोड आप चला सकते हैं। मोस्टली घरों में जो तीन किलो वोट का सोलर सिस्टम लगता है वो हैवी लोड चलाने के लिए लगता है, या जहां पर बिजली का कोई भी कनेक्शन नहीं है तो वहां पर आपको रात के समय में भी बैकअप चाहिए, इसीलिए इतने बड़े सिस्टम का उपयोग किया जाता है। लेकिन एक्चुअल में ये कितनी पावर जनरेट कर सकता है इसका किसी को नहीं पता होता है। कई लोग खरीदने से पहले सोचते हैं कि क्या इससे हमारा काम चल जाएगा या नहीं। तो आज की इस वीडियो में यही हम क्लियर करने वाले हैं। आपको बताएंगे कि तीन किलो वोट का जो सोलर सिस्टम आप लगाते हैं उसमें आपको एक दिन के अंदर कितनी पावर जनरेशन देखने को मिलेगी। तो अगर आपके लिए वो पावर जनरेशन पर्याप्त है देन आप तीन किलो वोट का सोलर सिस्टम अपने लिए लगा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करने वाले हैं हमारे तीन किलो वोट के सोलर सिस्टम के बारे में। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि तीन सौ पचहत्तर वोट के नौ पैनल हमने यहाँ पर लगाए हैं, तीन तीन पैनल को सीरीज किया है और तीन तीन का सेट बनाकर फिर पैरेलल उनको लगा दिया है। और इसके लिए हमने यूज़ किया है आशा पावर कंपनी का नियॉन 80 एमपीपीटी टेक्नोलॉजी का सोलर चार्ज कंट्रोलर। तो यहाँ पर जो हमारे पैनल की टेक्नोलॉजी है वो मोनो परक है और जो हमारा कंट्रोलर है वो एमपीपीटी है। इसका बेनिफिट क्या होगा ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो यहाँ पर अभी सुबह के लगभग सात बजे हैं, तो यहाँ पर आप कंट्रोलर पर देखेंगे कि जो पावर जनरेशन है वो 0.1 यानी कि अभी तक एक यूनिट का दसवां हिस्सा ही पावर जनरेट हुई है, क्योंकि अभी सुबह के सात बजे हैं तो जो धूप है वो अभी डायरेक्टली सोलर पैनल पर नहीं आ रही है, साइड से ही थोड़ी थोड़ी धूप इसके ऊपर आ रही है, इसलिए काफ़ी कम जनरेशन यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। और ये यूनिट्स है जो कि कंट्रोलर ने अभी तक बनाई है, जो कि तीन सौ अट्ठावन पॉइंट आठ है, यानी कि जब से इस कंट्रोलर को ऑन किया गया है तब से अभी तक इसने तीन सौ अट्ठावन यूनिट बना दिए हैं। इस कंट्रोलर की एक कमी है कि अगर हम इसे बंद करके दोबारा शुरू करते हैं तो जितना भी हमारा पहले वाला रिकॉर्ड है, कितनी यूनिट बनी है, वो जीरो हो जाता है और ये जीरो से स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ पर आप जो चार्जिंग एम्पियर देख रहे हैं वो साढ़े सात एम्पियर है। तो सुबह का टाइम देखते हुए काफ़ी सही हमें यहाँ पर एम्पियर मिल रहे हैं। जैसे जैसे धूप बढ़ेगी वैसे वैसे ये एम्पियर बढ़ेंगे और वैसे ही हम टाइम टू टाइम आपको अलग-अलग समय पर दिखाएंगे कि किस टाइम कितनी पावर जनरेशन पैनल से मिल रही है। तो अभी सुबह के सात बजे हमें सात एम्पियर मिल रहे हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं कि कितने बजे कितनी पावर हमें मिलेगी। तो अभी नौ बजकर चौबीस मिनट हो गए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इकतीस पॉइंट पाँच एम्पियर अभी हमें सोलर पैनल से मिल रहे हैं। और बैटरी की जो वोल्टेज है वो इक्यावन पॉइंट आठ है, यानी कि अभी हमारी बैटरी फुल चार्ज नहीं हुई है और सोलर पैनल से हमें एक सौ दो वोल्ट मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि साढ़े नौ बजे ही आपको काफ़ी अच्छी पावर सोलर पैनल से मिलनी शुरू हो जाती है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि कितने बजे कितनी पावर और हमें मिलेगी। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बजकर चालीस मिनट हुए हैं।
और यहाँ पर यूनिट्स आप देख सकते हैं कि 11.5 यूनिट्स इसने अभी तक बना दिए हैं। और टोटल यूनिट आपने देखे थे जो तीन सौ अट्ठावन पॉइंट आठ थे, वो अब 370 हो गए हैं। हमारी बैटरियाँ तिरालीस पॉइंट दो एम्पियर से चार्ज हो रही है। तो जो सोलर पैनल है वो ऑलमोस्ट अपनी पीक के ऊपर वर्क कर रहे हैं। हालांकि थोड़ा सा और भी ये ज़्यादा एम्पियर से बैटरी को चार्ज कर सकता है। यह टोटली वेदर कंडीशन के ऊपर ही डिपेंड होता है कि कितनी जनरेशन हमें सोलर पैनल से मिलेगी। लेकिन अभी जो जनरेशन सोलर पैनल से मिल रही है वो लगभग पीक के करीब है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं कितने बजे हमें कितनी पावर मिलेगी। अभी शाम के लगभग चार बज चुके हैं और यहाँ पर हमें सोलर पैनल से 26 एम्पियर अभी भी मिल रहे हैं। तो यहाँ पर अभी भी हमें शाम के चार बजे 26 एम्पियर पावर सप्लाई मिल रही है हमारे पैनल से। अभी धीरे धीरे जो जनरेशन है वो कम होनी शुरू हो जाएगी। जैसा कि आपने देखा था सुबह सात बजे सात एम्पियर था, तो उसके बाद में बढ़ गए थे नौ बजे के करीब, फिर दो बजे के करीब और ज़्यादा हो गए थे। ऐसे ही अब वापस कम हो जाएंगे और लास्ट में हम आपको बताएंगे कि टोटल कितनी जनरेशन हुई है। तो अभी शाम के छः बज चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो टोटल यूनिट्स हैं वो सत्रह पॉइंट दो है, तो इसका मतलब सत्रह यूनिट्स इसने बना दिए हैं और टोटल यूनिट्स यहाँ पर तीन सौ छिहत्तर हो गए हैं। और यहाँ पर तीन पॉइंट तीन एम्पियर से अभी भी हमारी बैटरियाँ चार्ज हो रही है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि बाहर की तरफ धूप आपको बिल्कुल कम दिखाई देगी और सूरज अभी डूबने वाला है। तो देख सकते हैं बहुत कम धूप में भी ये बिजली बना रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शाम के समय जब सूरज डूबने वाला होता है छः बजे के करीब, तब भी हमें वहाँ पर लगभग तीन एम्पियर की पावर जनरेशन देखने को मिल रही थी। इसका सबसे बड़ा कारण है हमारे मोनोपर्क टेक्नोलॉजी के सोलर पैनल और एमपीपीटी टेक्नोलॉजी का सोलर चार्ज कंट्रोलर। तो मोनोपर्क टेक्नोलॉजी के पैनल और एमपीपीटी टेक्नोलॉजी का कंट्रोलर लगाने से हमें अपने सिस्टम के अंदर मैक्सिमम एफिशिएंसी मिलती है और कम से कम धूप में भी अच्छी पावर जनरेशन देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आपने देखा कि जो हमारा सोलर सिस्टम है वो लगभग 17 यूनिट बिजली जनरेट कर सकता है 3 किलो वोट का सिस्टम। ये जो जनरेशन है वो अलग-अलग चीज़ों पर डिपेंड करेगी। अगर कहीं पर पॉली पैनल लगाए गए हैं तो क्या पता वहाँ पर थोड़ी जनरेशन कम हो जाए। पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी का इन्वर्टर या कंट्रोलर है तो वहाँ पर भी जो जनरेशन है वो कम हो जाएगी। लेकिन अगर आपके पास में मोनोपर्क टेक्नोलॉजी के पैनल है और एमपीपीटी टेक्नोलॉजी का सोलर चार्ज कंट्रोलर है अच्छी ब्रांड का, देन आपको 15 से 17 यूनिट बड़े ही आराम से मिल जाएगी। तो जिसका 24 घंटे का जो पावर कंजप्शन है वो 15 यूनिट्स है, उसके लिए 3 किलो वोट का सोलर सिस्टम बिल्कुल बेस्ट रहेगा। तो इसके लिए आप अपने घर के लोड को कैलकुलेट कर सकते हैं या यूनिट्स को चेक कर सकते हैं। आपके मीटर के ऊपर जाकर आप देख सकते हैं कि अभी कितना है, दूसरे दिन उसी टाइम जाकर आप देखें कि दूसरे दिन कितना है, तो उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि एक दिन में कितनी पावर कंजप्शन आपकी होती है। तो उम्मीद है आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा कि तीन किलो वोट का सोलर सिस्टम कितनी बिजली एक दिन में बनाता है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर इसके बारे में अभी भी आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।